ओम स्री गणई शाय नमा, नमस्कार दोस्तों, एस्टो एंड यू चैनल में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ आपका दोस्त राजेश जोसी, दोस्तों ब्रत्योहारों की स्रिंखला को आगे बढ़ाते हुए, आज हम बात करेंगे गुरु पूर्णी मा के बारे में तो दोस्तों, गुरु पूर्णी माती थी, मा लक्ष्मी को समर्पित होती है, और हर महीने में आने वाली पूर्णी मा का अपना महत तो होता है। अगर लक्षमी नरायन की आरादना पूर्णिमा तिथिको की जाती है तो वैसे तो प्रतेक पूर्णिमा काफी महत्व पूर्णिमा होती है लेकिन आसाल माह में पढ़ने वाली पूर्णिमा का विशेश महत्व होता है इस पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा भी कहा जाता ह क्योंकि धर्म सास्त्रों के अंसार चारों वेदों के ग्याता महर्शी वेदव्यास जी का जन्म इसी दिन हुआ था तथा सिप पुराण के अंसार महर्शी वेदव्यास जी को भगवान स्रीहरी विष्णु का अवतार माना जाता है इसलिए पूर्णिमा तिथी पर विशेश रूप से भगवान स्रीहरी विष्णु की पूजा की जाती है और आसाड मास की पूर्णिमा पर महरसी बेदव्याज जी की पूजा की जाती है क्योंकि स्रिष्ट के पहले गुरु के रूप में उन्हें ही माना जाता है तो आज की वीडियो में हम जानेंगे आसाड मा की पूर्णिमा तिथी के बारे में की पूर्णिमा तिथी कब प्रारंब होगी इसका समापन कब होगा तथा जो भक्त पूर्णिमा का उक्वास करना चाहते हैं उन्हें ब्रत कब रखना है स्नान दान कब करना चाहिए और आज के दिन हमें कौन से विसेश कारी करने चाहिए जिन से हमें गुरुजनु का आशिरवात प्राप्त हो ये सारी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा हमेशा की तरह यही निवेदन होगा कि आप वी गुरु की पूजा की जाती है और सास्त्रों में गुरु का दर्जा भगवान से भी उपर माना जगया है यदि आपने गुरु दीक्षा ली है तो आप अपने गुरु के चरण स्पर्स करें उनका दर्सन करें और उनका आशिरवात प्राप्त करें दोस्तों मनुष्य के ज तो होता है, गुरू होता है, जो जीवन में हमें आगे बढ़ने का रास्ता बताता है, क्या सही है, क्या गलत है, हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इन सब बातों का ग्यान हमें गुरू के द्वारा ही होता है, और यदि अगर इस प्रकार से हम देखते हैं, त हमें गुरु पूर्णिवा के दिन सरुप्रथम अपने माता-पिता का आशिरवाद लेना चाहिए, माता-पिता का आशिरवाद लेने के पस्चार हमें अपने जिसे भी आप अपना गुरु मानते हैं उनका आशिरवाद लेना चाहिए, यदि आप ऐसा करते हैं तो यह गुर गुरुपूर्णिवा के दिन गुरुजनु का आशिरवाद से जीवन में सफलता की प्राप्ति होती है तो इस प्रकार गुरुपूर्णिवा का विशेश महत्त होता है एक और महत्त पूर्ण बात यह है कि यदि आपने अभी तक किसी को भी अपना गुरु नहीं बनाया है या आपने किसी भी गुरु से दीक्षा नहीं ली है तो आप अपने इस्ट को ही अपना गुरु मानकर उनका आशिरवाद लें और यदि आपने किसी को गुरु बनाया है तो आप अपने गुरु से अवश्य ही आशिरवाद लें और यदि आपने गुरु नहीं मनाया है त तो आपको अपने इस्ट के ही मंत्रों का जब करना चाहिए तथा यदि आपने दीक्षा ली है तो आपको अपने गुरु द्वारा दिये गे मंत्रों का जब इस दिन करना चाहिए इस दिन इस प्रकार के मंत्रों के जब करने से आपको जीवन में काफी उंचाई मिलेगी और आपके जीवन में सुक सम्रिद्धी आएगी तो दोस्तो आई अब जानते हैं कि आसार मास के पूर्णिमा की तिथी कब है दोस्तो पूर्णिमा तिथी का प्रारंब 13 जुलाई 2022 प्राता 4 बजे से होगा तथा इसका समापन 13 जुलाई 2022 को ही रातरी 12 बज़ कर 6 मिनिट अर्थात अगर आप देखें तो 14 जुलाई हो जाती है मगर 13 जुलाई की ही रातरी हम मान लेते हैं 13 जुलाई की रातरी को 12 बज़ कर 6 मिनिट पर इसका समापन होगा और इसी दिन इसनान्दान होगा तथा जो लोग ब्रत रखना चाहते हैं ब्रत भी इसी दिन रखा जाएगा इस दिन पूर्णिमा तिथी एक ही दिन पढ़ने से कोई इस प्रकार का संसय भी नहीं रहेगा कि पूर्णिमा कब है तो दोस्तों आई अब जानते हैं गुरु पूर्णिमा की हमें पूजा किस प्रकार करनी चाहिए तो गुरु पूर्णिमा के दिन प्रात्यकाल जल्दी उठकर अपने स्नानादी से निवृत्त होकर आप सरुपर्थम सूरी देव को जल अरुपित करें तत पस्चात अपने घर के ही मंदिर में लक्षिमी नराणि की पूजा करें और आरती करें तत पस्चात आप छमा प्रात्ना करें आज के दिन आप विश्णु सहसर नाम का भी पाठ कर सकते हैं और ओम नमो भगवते वासु देवाय नमः इस मंद्र का जब आप कर सकते हैं आप मा लक्षिमी के स्री सूक्तम पाठ का भी इस दिन जब कर सकते हैं और इससे आपको मनुवांचित फल की प्राप्ति होगी और आपके जीवन में सभी प्रकार के कष्टों का नास होगा आपके जीवन में सुक सम्रिद्धी आएगी तो दोस्तो इस प्रकार गुरुपूर्णिवा की पूझा आप करें और यही खाश जानकारी इस वीडियो क माद्यम से मैं आपको देना चाह रहा था यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप वीडियो का अवस्ची लाइक करें तथा साजह करें इसे अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा अपने फैमली मेंबर्स के साथ जिनसे उन्हें भी यह जानकारी मिल पाए य जन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुभ हो